नमस्कार दोस्तों के से संबंधित स्टूडेंट्स के लिए कुछ और बड़ी जरूरी जानकारियाँ, सूचनाएँ, अपडेट्स हैं तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। और जो साथी Telegram पर जुड़ना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवाए गए लिंक के जरिए Telegram पर जुड़ सकते हैं।
प्राइवेट और डिस्टेंस के एनुअल वाले जो कैंडिडेट्स ऑनलाइन एग्जाम्स देने के लिए पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, उन सभी के लिए एक और जरूरी अधिसूचना नोट के की तरफ से जारी किया गया है। और यहाँ पर इसमें कहा गया कि जिन भी स्टूडेंट्स ने ऑनलाइन Exam देने के लिए W W dot K U K online exam dot com पर रजिस्ट्रेशन कर लिया, उन सभी के लिए ज़रूरी है कि वो 14 और 15 अगस्त को Mock Test जरूर दें, पूरे प्रोसेस से परिचित हो जाएं, आंसर शीट अपलोड करने की प्रक्रिया भी इसमें शामिल रहेगी ताकि आपको Exam के दौरान कोई भी दिक्कत ना आए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप Mock Test जरूर दें। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने ऑनलाइन एग्जाम्स देने के लिए रजिस्ट्रेशन कर लिया, प्राइवेट और डिस्टेंस वाले स्टूडेंट्स ने, वो Mock Test जरूर दें 14 और 15 अगस्त को, ताकि आपको एग्जाम्स में कोई दिक्कत ना आए। अगर कोई दिक्कत आए Mock Test में आपको पहले पता लग जाए। हालांकि ये भी समस्या आई है कि Mock Test में स्टूडेंट्स को समस्याएं नहीं आई, उसके बाद Exam में दिक्कतें आई हैं और इसका कई प्रशासन की तरफ से कोई भी परमानेंट सॉल्यूशन नहीं किया गया। और यहाँ पर अगर आप बात करें Mock Test की, तो उन स्टूडेंट्स ने ही Mock Test देना है जिन्होंने Mock Test नहीं दिया है, ऑनलाइन एग्जाम्स के लिए रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, तो Mock Test जरूर दें। और जिन स्टूडेंट्स के Exam हो चुके हैं उनको Mock Test देने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको लेकर आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है वो Mock Test जरूर दें जिन्होंने Mock Test नहीं दिया है। और ऑनलाइन एग्जाम्स में स्टूडेंट्स को जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनका परमानेंट सॉल्यूशन के की तरफ से नहीं बताया गया और ना ही कोई अल्टरनेट मेल आईडी इत्यादि जारी की गई जहां पर स्टूडेंट्स अपनी आंसर शीट अपलोड न होने की स्थिति में अपने आंसर शीट सबमिट करवा पाएँ। ऐसा कोई भी विकल्प के की तरफ से जारी नहीं किया गया। लगातार स्टूडेंट्स को ही के की तरफ से परेशानियां देखने को मिल रही हैं, लगातार स्टूडेंट्स परेशान हो रहे हैं। और ये खबर आज के अखबार में छापी गई। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने ऑनलाइन परीक्षार्थियों को Mock Test देने के लिए जारी किए दिशा निर्देश और यहाँ पर बताया गया कि इक्यावन हज़ार दो सौ इकतालीस विद्यार्थियों ने रजिस्ट्रेशन किया है, उसमें से केवल अठारह हज़ार अट्ठासी विद्यार्थियों ने Mock Test प्रक्रिया को अपनाया है। ऑनलाइन परीक्षार्थियों जिन स्टूडेंट्स ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है उनको चौदह व पंद्रह अगस्त को दो दिनों के लिए Mock Test की प्रक्रिया से अवश्य गुजरने के दिशा निर्देश जारी किए। यह टेस्ट पहली बार ऑनलाइन परीक्षा में हिस्सा लेने वाले विद्यार्थियों के लिए मददगार साबित होगा। और जैसे ही स्टूडेंट्स की ये समस्या भी बनी हुई थी कि उन्होंने Mock Test दिया था लेकिन फिर भी आंसर शीट अपलोड करने में समस्या आई थी और इन सभी समस्याओं का केयू प्रशासन के पास कोई हल अभी तक नहीं मिला है। और उम्मीद है कि इस संदर्भ में जल्द से जल्द मीटिंग हो और मीटिंग के बाद निर्णय लिया जाए कि इतने सारे प्रबंध होने के बावजूद भी जो केयू प्रशासन के प्रबंध है वो क्यों बार बार फेल हो रहे हैं, क्यों बार बार स्टूडेंट्स को समस्याएं आ रही हैं। उम्मीद है कि इस बारे में जल्द से जल्द मामले पर संज्ञान लिया जाए।
और अगर आपको भी एग्जाम के दौरान कोई भी समस्या है तो उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और बीए का फिफ्थ सेमेस्टर का जो रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, सभी कैंडिडेट चेक करके अपना रिजल्ट जरूर बताएंगे आपका रिजल्ट कैसा रहा। और भी अदर कोर्सेज के रिजल्ट जल्द डिक्लेयर किए जाएंगे। जो भी अपडेट्स होंगी लगातार आपके साथ शेयर की जाएंगी। ऐसे ही अपडेट्स पाते रहने के लिए चैनल से जरूर जुड़े रहें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय जरूर दें।